सब्सक्राइब तो माई चैनल और प्रेस दे बेल आइकोन पर लेटिस वीडियो अपडेट्स नमस्कार दोस्तों मेरा नाम एरपत और यह फोर्थ एपिसोड है आस केपी का दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपके कोश्चन को कवर किया है और वो है तो दोस्तों आप देखते रहिए यह वीडियो दोस्तों एक्जाइम तीन घंटे का होता है और इन तीन घंटों पर आपका पुरा सेमिस्टर या फिर आपके पुरा साल डिपेंड होता है तो यह बहुत ज़दा इंपॉर्टेंट है कि आप इन तीन घंटों को अच्छे से उटिलाइस करें बोर्ड एक्जाम हो या फिर आपका सेमिस्टर एक्जाइम हर एक्जाइम में आपको 15 मिनिट्स एक्स्रा दिये जाते हैं तो आपको इन 15 मिनिट्स का बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना है आपको इस 15 मिनिट्स में सबसे पहले कोश्चन पेपर को बहुत अच्छे से पढ़ना है और फिर जो भी चोईस वाले कोश्चन है आपको वहाँ पर सिलेक्ट करने हैं select करने हैं आपको C選 करना है कि आपको कौन सा question करना है इससे आपको दो advantage होंगे पहला तो है आपका time बचेगा ग्योंकि आप जब उन questions को perfekt करने जाएंगे तब आपको उन दोनों questions को नहीं पढ़ना होगा और इंसेक्ट है कि आपको mental advantage भी होगा ग्योंकि जब आप किसी question को select कर लेते हैं तो सिर्फ आपके mind में वो questions ही रहते हैं और जो भी matter उन questions से relevant नहीं है वो अपने आप यापकी दिमाग से हट जाता है तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको तीन घंटों को अच्छे से इस्तेमाल करना है तो normally जब हम exam की starting करते हैं तो हम उसको बहुत ज़्यदा slow start देते हैं क्योंकि हम यह चाहते हैं कि सभी answers की writing अच्छी हो और वो एकदम perfectly written हो तो इससे यह होता है कि जो last का अधा गंटा बसता है उसमें हमारे पास बहुत सारे question बच जाते हैं और फिर हमें वहाँ से speed up करना होता है तो इससे यह होता है कि कभी तुम अपना paper को पुरा कर लेते हैं और बहुत सी बार paper छूट भी जाता है तो अब मैं आपको एक trick बताऊंगा जिससे आपका paper कभी भी नहीं छूटेगा तो दोस्तों इसको मैं English के paper से बताता हूँ तो आपके English के paper में total 3 sections होते हैं section A, B, C, section A होता है reading, second होता है writing और third होता है literature section तो दोस्तों आप इन sections को पहले से ही time allocate कर दीजिए let's say हम इसको 50 minutes allocate कर देते हैं मतलब हमने 2 hours और 30 minutes पहले ही allocate कर दिया है अब इससे ये होगा कि हमें हर section को 50 minutes में ही करना है मतलब हमारे पास एक goal आ गया है for example अगर मैं literature section से start करता हूँ तो मुझे 50 minutes में पूरा literature section खतम करना है तो अगर मैं slow start भी कर रहा हूँ मतलब जो मैं initial 30 minutes से उसमें आराम से लिक रहा हूँ तो जो बाकी के 20 minutes बचे हैं उसमें मुझे extra push देना होगा मतलब मुझे अपनी speed बढ़ानी होगी और उस section को किसी भी हालत में 50 minutes में ही cover करना होगा तो दोस्तों इससे ये हो रहा है कि आप आपके exam के initial hours में ही extra push दे रहे हैं मतलब आप महीं पर अपनी speed को बढ़ा रहे हैं और जो आपके goals हैं मतलब 50 minutes में एक section को complete करना उसको भी आप complete करते वे जा रहे हैं तो definitely आपका paper time से पहले खतम हो जाएगा और आप 2 hours और 30 minutes के एप्रॉक्स में अपने paper को complete कर पाएंगे उसके बाद आपको revision के लिए भी time मिल जाएगा और दोस्तों by chance अगर आपका कोई section 50 minutes में complete नहीं होता है तो जो आपके last के 30 minutes हैं जो आपके extra बच रहे हैं आप उसमें से थोड़ा time वहाँ पर allocate कर सकते हैं तो दोस्तों ये चीज तो आप apply कर सकते हैं जब आपको सभी questions आते हैं लेकिन अगर आपको सभी questions नहीं आते हैं तो आप ये करें कि जो भी आपको सभसे अच्छे questions आते हैं आप उसको सबसे पहले करिए इससे ये होगा कि last में सिर्फ वही questions बचेंगे जो हमें कम आते हैं या फिर बिलकुल नहीं आते हैं और अगर by chance वो questions shoot भी जाते हैं तो उससे हमें इत्ता ज़्यादा loss नहीं होगा और अगर आप college की student हैं तो भी आप exam देने में यह trick अपना सकते हैं क्योंकि जो university का paper होता है उसमें total 5 sections होते हैं और आप उन 5 section को 30-30 minutes allocate कर सकते हैं तो इससे आप 2 hours तो 30 minutes शुरू में allocate कर देंगे और आपको यह target रखना है कि आप किसी भी हालत में एक section आदे घंटे में complete कर दें और अगर extra push की जरोत हो तो आप उस आदे घंटे में यह extra push को दे दें ना कि उस extra push को last के आदे घंटे में दें और एक और question जो मुझसे बार-बार पूछा जाता है वो है कि English के paper को हमें कैसे attempt करना है तो दोस्तों आप English के paper को पीछे से attempt करिए मतलब literature section, फिर writing section और last में आप करिए reading section क्योंकि literature section वो section है जिसके आपने सबसे ज़्यादा तयारी करी है क्योंकि यही वो section है जो कि predictable section है जिसमें आपके predictable questions आते हैं तो आप उसको आराम से attempt कर पाएंगे फिर second आप करिए writing skills क्योंकि इसमें अगर आपको format याद है तो आप आराम से language को लिख सकते हैं और last होते हैं unseen passages वाले section जो कि होते हैं unpredictable question तो अगर आप उसको last में करते हैं तो यह best option होगा तो दोस्तों इस video में इतना ही मुझे उमीद है कि आप कोई video पसंद आया होगा अगर आपके कोई भी doubts हो तो आप उसे comment box में लिखिए और आप भी मुझे कोई question पूछना चाते हैं तो आप उसे comment box में लिख सकते हैं या फिर मैंने आपको एक google form का link भी दे रखा है description में आप वहाँ पर जाकर भी मुझे कोई भी question पूछ सकते हैं दोस्तों आप मेरे चैनल को भी subscribe कर लीजिएगा क्योंकि इससे मुझे और भी वीडियो बनाने के लिए motivation मिलता है subscribe बटन के पास बने एक bell icon को भी आप दबा दीजिएगा ताकि मेरे चैनल की latest updates आप से miss न हो तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिन, जय भारत झाल